Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने एक Custom CollectionView को, जिसमें हमने इमेजेस को डिस्प्ले करवाया हुआ है, उसको as a pop over show करवाना है किसी और ViewController के अंदर। तो इससे पहले हम टेबल व्यू को भी इसी वे के साथ जो है एज ए PopOver जो है वो शो करवा चुके हैं। अगर आपने हमारा previous video tutorial table view के रिलेटेड नहीं देखा तो वो भी एक बार ज़रूर फॉलो कर लें। तो चलिए, आज मेरे पास यहाँ पे सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है। पहले मैं इसकी आपको वर्किंग दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा कैसे आप बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपनी iOS devices के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो यहाँ पे मेरे पास फर्स्ट ViewController है और आप देख सकते हैं मैंने एक येलो कलर के अंदर बटन लगाया हुआ है कि सिलेक्ट योर फेवरेट वेजिटेबल, और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप किसी और ViewController की तरफ जाएंगे और नीचे एक इमेज है जो कि अभी नॉट अवेलेबल है और एक लेबल मैंने लगाया है जो कि है नॉट अवेलेबल। और जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं एक PopOver के थ्रू जो है एक ViewController यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है और मैंने जो वेजिटेबल्स हैं उनको एज ए ग्रिड की फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करवाया हुआ है with the help of custom CollectionView। तो जो वेजिटेबल्स आप बॉक्सेस में देख रहे हैं ये बेसिकली CollectionView की हेल्प के साथ ही डिस्प्ले करवाई गई हैं। और जो मेरा ग्रीन कलर का आप पैनल देख रहे हैं ये बेसिकली एज ए PopOver मैंने इसको डिस्प्ले करवाया है और ये एक व्यू है और ये पूरे का पूरा नया ViewController है। और जैसे ही मैं किसी भी वेजिटेबल के ऊपर क्लिक करूंगा, जैसे मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं एवोकाडो है, इसके ऊपर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं अब मेरा जो डाइवर्जन है वो सेकंड ViewController से फर्स्ट ViewController की तरफ जा चुका है और सेकंड ViewController ने जो भी हमने पर्टिकुलर सेल सेलेक्ट किया था CollectionView के अंदर उसको वापस भेज दिया है फर्स्ट ViewController की तरफ। और जब भी आपको इस तरीके की जो फंक्शनैलिटी है जिसमें आपको डेटा बैकवर्ड डायरेक्शन में भेजना पड़ता है, उस टाइम पे आपको डेलीगेट को यूज़ करना पड़ेगा, प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना पड़ेगा। तो वो भी एक कंसेप्ट है जो आपको इस एग्जाम्पल में सीखने को मिलेगा। और फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, क्लिक किया मैंने बटन के ऊपर, मेरा PopOver जो है वो शो हो चुका है। अगर मैं इन वेजिटेबल्स में से किसी भी वेजिटेबल को सिलेक्ट नहीं करता, डायरेक्टली कैंसिल बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं अब जो सेकंड ViewController है उसने फर्स्ट ViewController को बताया है कि इमेज कोई भी नहीं डिस्प्ले करवानी और साथ में जो लेबल है उसमें डिस्प्ले करवाना है नॉट अवेलेबल। तो ये है हमारी आज की एग्जाम्पल जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और आजकल की काफ़ी सारी एप्लीकेशंस में इस तरीके की जो फंक्शनैलिटी है उसकी हमें ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए फ्रेंड्स, प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले इस एग्जाम्पल को मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स बताना चाहता हूँ जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता ही है जितनी भी एग्जांपल्स मैं अपने इस चैनल के ऊपर अपलोड करता हूँ तो प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स ज़रूर बताता हूँ ताकि आप गूगल पे इन टर्म्स को सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहला यहाँ पे जो कंसेप्ट है वो है CollectionView का। तो आपको पता होना चाहिए iOS के अंदर एक बिल्ट इन क्लास है जिसका नेम है UI CollectionView और इसको डिज़ाइन किया गया है ताकि आप मैनेज कर पाएँ ordered collection of data items को और उन्हें प्रेजेंट कर पाएँ एक कस्टमाइजेबल लेआउट की फॉर्म के अंदर। तो जब भी आपको आ, इस तरीके की फंक्शनैलिटी की ज़रूरत पड़ती है तो आप CollectionView की हेल्प ले सकते हैं। CollectionView बेसिकली हमें काफ़ी फ्लेक्सिबल वे प्रोवाइड करता है ताकि आप डेटा को एप्लीकेशन के अंदर यूज़र को अच्छे से प्रेजेंट कर पाएँ। और इसकी जो फंक्शनैलिटी है वो बिल्कुल बेसिकली टेबल व्यू की तरह ही है। इसमें भी हमें डेटा सोर्स एक डेटा उठाने के लिए ज़रूरत पड़ती है डेटा सोर्स की, और उसे हम combination of cells layout and supplementary view की तरह जो है की हेल्प के साथ डिस्प्ले करवा सकते हैं। और जब भी आपको आ, ऐसी ज़रूरत पड़ती है एप्लीकेशन में जब आप डेटा को ग्रिड की फॉर्म के अंदर या फिर कस्टम लेआउट की फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो आप CollectionView की जो हेल्प है वो बिना डर से जो है वो ले सकते हैं। और आगे बात करते हैं डेलीगेट की एंड प्रोटोकॉल की। तो ये दोनों काफ़ी इम्पॉर्टेंट है जब भी आप डेटा को बैकवर्ड डायरेक्शन में भेजना चाहते हैं, कहने का मतलब सेकंड ViewController से फर्स्ट ViewController की तरफ। और काफ़ी बार आपने डेलीगेट एंड प्रोटोकॉल्स को यूज़ किया है जब भी आपने टेबल व्यू को इम्प्लीमेंट किया होगा और जब भी आपने प्रीवियसली कहीं पे भी CollectionView को जो है इम्प्लीमेंट किया होगा तो आपको पता होगा डेलीगेट एंड प्रोटोकॉल किस तरीके से यूज़ होते हैं। और इस एग्जांपल के अंदर हम जो यूज़र डिफाइंड प्रोटोकॉल है वो डिफाइन करेंगे और डेलीगेट भी अपने अकॉर्डिंगली इसको यूज़ करेंगे। तो जो डेलीगेट है वो काफ़ी कॉमन है iOS development के अंदर। तो ये बेसिकली कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है जिस जिसको नोटिफिकेशन जाएगी उस ऑब्जेक्ट को जब भी कुछ पर्टिकुलर जो है वो आपकी एप्लीकेशन के अंदर जो है वो अकर होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टेबल व्यू का डेलीगेट है उसको नोटिफिकेशन तब जाएगी जब यूज़र जो है पर्टिकुलर रो को सिलेक्ट करेगा, और नेविगेशन कंट्रोलर के डेलीगेट को नोटिफिकेशन तब जाएगी जब यूज़र एक ViewController से दूसरे ViewController की तरफ मूव करेगा। और बेसिकली जब भी आप डेटा को बैकवर्ड डायरेक्शन में भेजना चाहते हैं तो आप डेलीगेट की जो ज़रूरत है, जो नीड है, वो ऑटोमेटिकली आपको पड़ेगी। प्रोटोकॉल, तो प्रोटोकॉल भी काफ़ी पावरफुल फीचर है स्विफ्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर। तो बेसिकली ये डिफाइन करता है ब्लूप्रिंट मेथड्स का, प्रॉपर्टीज़ का, रिक्वायरमेंट का, अकॉर्डिंग टू आपकी फंक्शनैलिटी के हिसाब से। तो यहाँ पे अब बात आती है PopOver की। तो ये भी एक तरह का कंसेप्ट ही है। PopOver एक अच्छा वे है यूज़र को एडिशनल इंफॉर्मेशन शो करवाने के लिए। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया येलो बटन के ऊपर, तो एक एडिशनल इंफॉर्मेशन यूज़र को प्रोवाइड की गई है यहाँ पे कि वो काफ़ी सारी जो वेजिटेबल्स हैं उनमें से अपनी फेवरेट वेजिटेबल को चूज़ कर पाए। तो इस तरीके की जो एडिशनल इंफॉर्मेशन जब आपने प्रोवाइड करनी है तो आप PopOver की जो हेल्प है वो ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये थी हमारी थ्योरी के रिलेटेड बातें। अब हम देखेंगे प्रैक्टिकली कैसे इस एग्जाम्पल को हमने इम्प्लीमेंट करना है, जो कि काफ़ी इजी और सिंपल है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब हमने इस प्रोजेक्ट को सबसे पहले स्टॉप करना है। इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ क्योंकि हम एक नया प्रोजेक्ट यहाँ पे क्रिएट करेंगे XCode के अंदर। और अब आपने यहाँ पे सिंगल व्यू ऐप को डेवलप करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप देना चाहते हैं वो अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ CollectionView as PopOver veg. और चलिए बाकी जो सेटिंग्स हैं वो आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे स्विफ्ट, और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे आपने एक फ़ोल्डर क्रिएट करना है ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए।
तो मैंने इस तरीके से एक फ़ोल्डर क्रिएट कर दिया है और उसके अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो मैंने क्रिएट कर दिया है। आप देख सकते हैं मेरा प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का मेरे पास वर्जन है वो है 5, और अगर बात करें XCode की ये है 10.2.1। अगर आपके पास इससे हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को बिना किसी डर के जो है वो इसी वे के साथ इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली मेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो सोल्यूशन है वो आप तक जितनी जल्दी हो सके आपको पहुंचा पाएँ। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो मेरे पास काफ़ी सारी जो वेजिटेबल्स की जो इमेजेस हैं वो होनी चाहिए, क्योंकि ऐप के अंदर मैंने वेजिटेबल्स को जो है वो डिस्प्ले करवाया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी सारी जो इमेजेस हैं वो इंटरनेट से डाउनलोड करके रखी हुई हैं। आप देख सकते हैं, आप किसी भी वेबसाइट से इन इमेजेस को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट के अंदर जो असेस्ड फोल्डर है, यहाँ पे ऐप आइकॉन आप देख सकते हैं, इन इसके नीचे ये सभी जो इमेजेस हैं इनको सिलेक्ट करना है शिफ्ट की दबा के और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है माउस की हेल्प के साथ यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं सारी की सारी इमेजेस जो हैं प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इंपोर्ट हो चुकी हैं। अब हमने अपनी एप्लीकेशन का सबसे पहले ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो रेडी करना है। तो उसके लिए मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और अपना जो जी यू आई है एप्लीकेशन का वो यहाँ पे रेडी करते हैं। तो आपने सबसे पहले इस ViewController के अंदर इस येलो डॉट को सिलेक्ट करना है, एडिटर के अंदर जाना है और यहाँ पे एम्बेड इन करना है अपना नेविगेशन कंट्रोलर। तो आप देख सकते हैं मैंने नेविगेशन कंट्रोलर यहाँ पे जो है अटैच कर दिया है। अब हमने जो नेविगेशन कंट्रोलर के साथ हमें यहाँ पे आ, ये नेविगेशन आइटम प्रोवाइड होती है टाइटल प्रोवाइड करने के लिए, एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू यहाँ पे ऐड करेंगे फर्स्ट ViewController. आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी नेम यहाँ पे लिख सकते हैं। अब हमने एक बटन यूज़ करना है, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू हम यहाँ पे एक बटन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे इसका जो साइज़ है, विड्थ एंड हाइट है, वो अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे सेट करेंगे। और यहाँ पे आपने लिखना है सेलेक्ट your फेवरेट वेजिटेबल, इस तरीके से। आप चाहें तो फॉन्ट अपने अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसका जो स्टाइल है वो मैं बोल्ड कर देता हूँ यहाँ पे। और इस बटन का जो बैकग्राउंड कलर है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। अब हमने आप असेस फोल्डर के अंदर देखें तो एक इमेज मेरी यहाँ पे है नॉट अवेलेबल, तो ये उस टाइम पे डिस्प्ले करवाएंगे जब हमारे पास कोई भी डेटा जो है वो डिस्प्ले करवाने के लिए नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे एक इमेज व्यू को यूज़ करूँगा ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू और इस इमेज व्यू को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं और इसका जो विड्थ एंड हाइट है अपने अकॉर्डिंगली आपने सेट करनी है और इमेज प्रॉपर्टी के अंदर एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर आपने नॉट अवेलेबल यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इस तरीके से कंटेंट मोड प्रॉपर्टी के थ्रू इसको सिलेक्ट करना है स्केल टू फिल, ताकि पूरे का पूरा जो एरिया है वो कवर अप कर पाए इमेज। अब ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू हम सिलेक्ट करेंगे लेबल और इस लेबल को यहाँ पे मैं करता हूँ ड्रैग एंड ड्रॉप और इसकी जो साइज़ है वो अपने अकॉर्डिंगली आप सेट कर सकते हैं। मैं इसको अलाइन कर देता हूँ सेंटर में और यहाँ पे आ, इसका भी जो स्टाइल है वो मैं कर देता हूँ बोल्ड। चलिए, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नॉट अवेलेबल। तो अब हमारा जो पहला जो ViewController है वह बन चुका है। अब हमने सेकंड ViewController यहाँ पे दिखाना है, इम्प्लीमेंट करना है, तो उसके लिए ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू सर्च करेंगे ViewController और इस ViewController को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे इंटरफेस बिल्डर के अंदर। अब हमने जो फर्स्ट ViewController है उसका जो ये, ये येलो बटन है इसके ऊपर सेलेक्ट करके इसको कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे जो एक्शन सेगवे है वो हम सिलेक्ट करेंगे प्रेजेंट एज PopOver. तो ये आपने बड़े ध्यान से देखना है। अब हमने CollectionView को इम्प्लीमेंट करना है, तो उसके लिए ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू सबसे पहले एक यूआई व्यू को सिलेक्ट करेंगे। इस यूआई व्यू को मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और इसको विड्थ एंड हाइट इसकी अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे सेट कर देते हैं। अब हमने इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो अपने अकॉर्डिंगली करना है, तो मैं यहाँ पे ग्रीन कर देता हूँ बैकग्राउंड कलर, थोड़ा सा इसको और कर देते हैं यहाँ पे इसकी हाइट। अब इसके अंदर एक CollectionView को लेंगे हम। चलिए, आपने इस तरीके से एक CollectionView लेना है। आप इसकी जो विड्थ एंड हाइट है अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे एक बटन यूज़ करना है कैंसल के लिए और इस बटन को मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और इसकी भी जो विड्थ है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ और यहाँ पे इसका जो फॉन्ट है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, 22 कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं कैंसल। चलिए इसका बैकग्राउंड कलर जो है इस बटन का वो मैं येलो कर देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। और इसका जो टिंट कलर है वो मैं कर देता हूँ, यहाँ पे देख लेते हैं टेक्स्ट कलर है, इसको मैं ब्लैक कर देता हूँ। चलिए आप चाहें तो इसको बोल्ड भी कर सकते हैं, इसका स्टाइल बोल्ड कर सकते हैं यहाँ से। अब हमने इस CollectionView को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मैंने CollectionView को सिलेक्ट किया, साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर गए, यहाँ पे जो सेल का साइज़ है वो मैंने करना है विड्थ 150, हाइट 180 और जो मिनिमम स्पेसिंग है सेल के लिए 10, लाइन के लिए 10, सेक्शन इंसेट 10, टॉप पे बॉटम पे 5, लेफ्ट पे 10, राइट पे 10। तो इस तरीके की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपने कर देनी है। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक इमेज को यहाँ पे इमेज व्यू को सिलेक्ट करना है और इस सेल के अंदर इसे प्लेस करना है ताकि हम सेल के अंदर जो वेजिटेबल्स हैं उनको डिस्प्ले करवा पाएँ। तो कोई भी एक वेजिटेबल यहाँ से लगा के देख लें ताकि आपको पता चल पाए किस तरीके से ये डिस्प्ले हो पाती है। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे एक लेबल को सिलेक्ट करना है और इस लेबल को यहाँ पे प्लेस करते हैं और इसकी जो विड्थ है वो मैं थोड़ी सी इंक्रीज़ कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा सेटिंग इसकी इस तरीके से कर देता हूँ। अब इस लेबल के अंदर मैं जस्ट लिख देता हूँ वेजिटेबल का नाम एव-, एवोकाडो, और बाद में हम जो डेटा है वो किसी डेटा सोर्स से पिक करेंगे और यहाँ पे डिस्प्ले करवाएंगे। इसको बोल्ड कर देते हैं, फॉन्ट थोड़ा सा इसका कम कर देते हैं, अलाइनमेंट इसकी सेंटर में कर देते हैं। तो इस तरीके की सेटिंग आपने कर देनी है। अब हमने, आ, आ, दो, आ, कस्टम जो क्लासेस हैं वो यूज़ करनी है, Cocoa classes, Cocoa Touch classes use करनी है, उनको अटैच करेंगे अपने कंपोनेंट के साथ, तो वो भी काफ़ी इजी है। तो चलिए यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ एक नई फाइल, न्यू फाइल यहाँ पे ऐड की और ये होगी कोकोआ टच क्लास। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और अब आपने यहाँ पे जो है, आ, नीचे आपने जो सुपर क्लास यूज़ करनी है सबसे पहले वो करनी है यूआई ViewController क्लास, और ऊपर आपने करनी है PopOver। यहाँ पे मैं आपको नेम कोई भी आप यहाँ पे रख सकते हैं, मगर मैं अपने अकॉर्डिंगली जो नेम है वो यहाँ पे रख रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे जो क्लास का नेम है वो चूज़ किया है।
PopOver ViewController. अब आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्रिएट करना है इस क्लास को। तो क्लास हमारी जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। मैं जो यहाँ पे एक्स्ट्रा लाइंस है कमेंटिंग वाली उनको डिलीट कर देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब आपने जो नई क्लास क्रिएट की है इसको सेव करते हैं, मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और इसे कनेक्ट करते हैं अपने नए ViewController के साथ। यहाँ पे नए ViewController को सिलेक्ट करेंगे, क्लास इंस्पेक्टर के अंदर जाएंगे और यहाँ पे क्लास का जो नेम है थोड़ा सा लिखेंगे। Xcode ऑटोमेटिकली यहाँ पे समझ जाएगा फुल क्लास का नेम। आपने एंटर प्रेस करना है। चलिए कनेक्टिविटी जो है वो हो चुकी है। अब हमने एक और यहाँ पे क्लास ऐड करनी है और वो क्लास हमने ऐड करनी है कोकोआ टच क्लास, और यहाँ पे नीचे लिखेंगे UI CollectionView cell class, और ऊपर आप क्लास का जो नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी जो है वो यहाँ पे रख सकते हैं। तो मैंने क्लास का नेम रखा यहाँ पे my CollectionView cell class. Next पे क्लिक करेंगे और क्रिएट करेंगे इसे प्रोजेक्ट के अंदर। मेरी जो नई क्लास है वो भी यहाँ पे बन चुकी है। मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं, CollectionView को सिलेक्ट करते हैं। CollectionView के सेल को यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया। क्लास इंस्पेक्टर के अंदर यहाँ पे जो क्लास का नेम है वो हमने लिखना है यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लिखा माई, ऑटोमेटिकली पूरी क्लास का नेम जो है वो आ चुका है। अब आपने एंटर प्रेस करना है और इस माई CollectionView सेल को सिलेक्ट करके एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जो आइडेंटिफायर का नेम है वो आपने लिखना है सेल। इसकी ज़रूरत कोडिंग के अंदर पड़ेगी। जो भी नेम यहाँ पे आप लिखेंगे उसी नेम को हमें कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस बिल्कुल रेडी है। अब हमने जो अपना IB outlets and IB actions हैं वो क्रिएट करने हैं, तो वो भी काफ़ी इजी है। तो उसके लिए मुझे मेरा जो फेवरेट वे है वो है असिस्टेंट एडिटर। तो सबसे पहले मेरे माउस का कर्सर देखिए, यहाँ पे जो सर्कल ज्वाइन किए हुए हैं ये बेसिकली असिस्टेंट एडिटर है। इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएँ कि किस तरीके से हमने जो IB outlet and IB action जो है वो क्रिएट करना है। तो सबसे पहले बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास यहाँ पे ओपन हुई है वो है PopOver ViewController. तो इसकी जगह पे हमने ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल के थ्रू जो क्लास ओपन करनी है वो करनी है ViewController क्लास, और इसके अंदर हम जो है IB आउटलेट और अगर ज़रूरत पड़ी तो IB एक्शन भी जो है वो क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले इस इमेज व्यू का जो IB आउटलेट है वो क्रिएट करते हैं। इसको सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप। नेम आप कोई भी लिख सकते हैं, यहाँ पे मैंने अपने अकॉर्डिंगली लिख दिया माई इमेज व्यू। इसे कनेक्ट कर देते हैं।
अब इस लेबल को सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे माई लेबल व्यू और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने यहाँ पे मैनुअल के थ्रू जो क्लास ओपन करनी है वो है PopOver ViewController. तो चलिए इसको मैंने ओपन कर लिया। इसके अंदर भी हम जो IB action and IB outlet है वो यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे हमने अब जो सेकंड ViewController है उसका जो CollectionView है उसको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सिलेक्ट कर लिया, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे माई CollectionView इस तरीके से और इसे कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने जो बटन है अपना कैंसिल बटन है इसका जो IB action है वो क्रिएट करना है। तो इस कैंसिल बटन को सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे कैंसिल बटन प्रेस्ड, इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने मैनुअल के थ्रू जो क्लास ओपन करनी है वो करनी है माई CollectionView सेल क्लास और इसके अंदर अब हमने आ, इस सेल के अंदर जो इमेज व्यू है इसको सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और अब हमने यहाँ पे लिखना है माई इमेज और इसे कनेक्ट कर देते हैं। अब हम इस लेबल को सिलेक्ट करेंगे, फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे माई लेबल और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे जो IB outlet and IB actions हैं वो यहाँ पे बन चुके हैं। अब हमने फिर से स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर जाना है, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करना है और सभी फाइल्स को एक बार सेव करना है ताकि कोडिंग करते वक्त जो हमने कॉन्फ़िगरेशन की है वो रिफ्लेक्ट कर पाए। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो प्योरली फोकस होगा कोडिंग की तरफ। आपने बड़े केयरफुली उसे देखना है और समझना है और काफ़ी इजी और सिंपल है। तो कोडिंग के लिए सबसे पहला जो काम है हमने एक डेटा सोर्स क्रिएट करना है ताकि वहाँ से हम डेटा को पिक करें और उसे CollectionView के अंदर डिस्प्ले करवाएं। तो डेटा सोर्स के लिए एक नई फाइल ऐड करते हैं और ये फाइल होगी स्विफ्ट फाइल। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, फाइल का नेम आप कोई भी रख सकते हैं, मैंने अपने अकॉर्डिंगली वेजिटेबल डेटा जो है इसका नेम रख दिया है। अब हमने यहाँ पे आ, एक क्लास क्रिएट करनी है, वेजिटेबल डेटा। और अब हमने यहाँ पे दो इसके जो डेटा Members हैं वो क्रिएट करने हैं। एक का नेम रखेंगे वेज नेम और दूसरे का रखेंगे वेज इमेज। तो अब हमने यहाँ पे एक इनिशियलाइज़र यूज़ करना है, उसके दो पैरामीटर रखेंगे, वी नेम और वी इमेज। और अब हमने यहाँ पे जो हमारे एक्चुअल पैरामीटर्स हैं उनको जो हमने पैरामीटर पास किए हैं उनके साथ रिप्लेस करना है। इस तरीके से डेटा हमने एक्चुअल पैरामीटर के अंदर जो है वो सेट करना है। तो आप देख सकते हैं मेरा जो आ, क्लास है एज ए डेटा सोर्स हो वो यहाँ पे बन चुकी है। अब मैं इसको सेव करता हूँ और चलिए ViewController के अंदर चलते हैं। उससे पहले PopOver ViewController के अंदर चलते हैं ताकि यहाँ पे हम जो हमारा यहाँ पे डेटा सोर्स है उसमें जो डेटा है वो फिल कर पाएँ। तो यहाँ पे अब हमने एक क्लास क्रिएट करनी है, एक सॉरी एक एरे क्रिएट करेंगे ऑब्जेक्ट्स की। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वेजिटेबल लिस्ट, और किस टाइप की होगी एरे, जो हमने क्लास क्रिएट क्रिएट की है उस टाइप की। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से उसका कोड जो है वो लिख दिया है। अब हमने इस एरे के अंदर डेटा सेव करना है, तो उसके लिए हमें एक यहाँ पे फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा। तो फंक्शन का जो नेम है वो मैंने यहाँ पे रख दिया है प्राइवेट फंक्शन फिल डेटा। और अब मैं यहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करके बता देता हूँ, बाकी ऑब्जेक्ट आपने खुद क्रिएट करने हैं। तो मैंने इस तरीके से लिखा वेजिटेबल डेटा, नेम इसको पास करेंगे और इमेज का नेम पास करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इमेज का नेम देखते हैं। सबसे पहली इमेज का जो नेम है वो है एवोकाडो। तो एवोकाडो यहाँ पे मैं लिखूँगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, पहले नेम लिख देता हूँ एवोकाडो, और इमेज का नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं बड़े केयरफुली, और उसी नेम को आपने स्मॉल लेटर्स में लिखना है एवोकाडो। चलिए, तो इस ऑब्जेक्ट को वेजिटेबल लिस्ट के अंदर हमने अपेंड करना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वेजिटेबल वन। चलिए, पहला जो ऑब्जेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है और उसे मैंने अपेंड कर दिया है अपना इस वेजिटेबल लिस्ट जो कि यहाँ पे एरे हमने क्रिएट की थी। और वन बाय वन आपने हर एक इमेज के लिए एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और उसे अपेंड करना है इस वेजिटेबल लिस्ट के अंदर। तो मेरे पास जो कोडिंग है वो मैंने पहले ही करके रखी हुई है ताकि थोड़ा सा टाइम यहाँ पे सेव हो, तो मैं उस कोडिंग को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आ, एक कमांड के थ्रू, कमांड वी के थ्रू कोड को पेस्ट कर दिया। आप देख सकते हैं मेरे पास 17 वेजिटेबल्स हैं, उनके हर के लिए मैंने हर एक के लिए एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है और उसे अपेंड किया है अपने इस, आ, जो वेजिटेबल लिस्ट वाली एरे थी उसके अंदर। अब हमने इस फिल डेटा को कॉल कहाँ पे करना है, इसको हमने व्यू डिड लोड के अंदर कॉल करना है। यहाँ पे कॉल करेंगे फिल डेटा और इसको मैं सेव कर देता हूँ। और एक जो आईबी आउटलेट मेरे से यहाँ पे स्किप हो गया था उसको भी क्रिएट कर लेते हैं। फिर से असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं, यहाँ पे साइड वाले पैनल्स को हाइड करते हैं और यहाँ पे मैनुअल के थ्रू जो है क्लास को ओपन करेंगे फिर से PopOver ViewController को, और इसके अंदर जो हमारा यहाँ पे जो ग्रीन कलर का जो हमने व्यू क्रिएट किया था इसका जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करते हैं माई पॉप व्यू, और इसे कनेक्ट कर देते हैं। और चलिए स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं, इसको एक बार सेव करते हैं, फिर से PopOver ViewController के अंदर चलते हैं और यहाँ पे अब हमने जो हमारा माई पॉप व्यू था इसकी जो लेयर थी उसका जो कॉर्नर रेडियस प्रॉपर्टी है उसको आपने करना है 20 और उसके बाद में माई पॉप व्यू डॉट लेयर और इसकी जो मास्क टू बाउंड प्रॉपर्टी है इसको आपने करना है ट्रू। चलिए अब हमने यहाँ पे और भी जो है कॉन्फ़िगरेशंस करनी है, तो यहाँ पे दो वेरिएबल्स मैं यूज़ करूँगा, टेम्परेरी वेरिएबल्स होंगे, वेजिटेबल नेम, इसको अभी के लिए मैं कर देता हूँ ब्लैंक, इसी वे के साथ वेजिटेबल इमेज। तो ये डेटा बेसिकली हमने प्रोटोकॉल के थ्रू वापस भेजना है, तो मैंने इसको एज ए ब्लैंक यहाँ पे अभी लिया है। और आगे हमने जो अपना CollectionView है उसका जो डेटा है वो डिस्प्ले करवाना है, तो उसके लिए यहाँ पे सबसे लास्ट में हम एक्सटेंशन को यूज़ करेंगे, PopOver ViewController दो प्रोटोकॉल्स को यूज़ करेंगे, UI CollectionView data source और UI CollectionView delegate flow layout। तो ये दो प्रोटोकॉल्स हमने यूज़ करने हैं। और आपको पता ही है जब भी कोडिंग यहाँ पे जब भी आपने कोडिंग में प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए, उनके ऊपर खरा उतरने के लिए आपको उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो मैं यहाँ पे जैसे ही फिक्स पे क्लिक करूँगा आप देख सकते हैं जो कंपलसरी, आ, मेथड्स हैं उनका जो स्केलेटन है, जो स्टब है, वो यहाँ पे बन चुका है। तो सबसे पहला फंक्शन है CollectionView का, जिसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं नंबर ऑफ आइटम्स जो है वो कितनी होनी चाहिए सेक्शन के अंदर। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे जो वेजिटेबल लिस्ट थी उसकी काउंटिंग, जितने number of elements vegetable list में होंगे उतने नंबर ऑफ आइटम्स जो हैं वो CollectionView के अंदर होंगी। अब हमारा जो नेक्स्ट जो CollectionView का फंक्शन है उसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं सेल फॉर आइटम एट। तो इसमें हमने हर एक सेल में किस तरीके से डेटा डिस्प्ले करवाना है उसकी कोडिंग करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले let cell equal to my CollectionView dot D Q reusable cell, इसका मेथड जो है वो कॉल करेंगे। आइडेंटिफायर में लिखेंगे सेल, फॉर में लिखेंगे इंडेक्स पाथ और इसको टाइप कास्ट करेंगे as a my CollectionView cell class के थ्रू। अब हमने सेल के अंदर जो माई इमेज थी उसकी इमेज प्रॉपर्टी को सेट करना है। डेटा कहाँ से आएगा वो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, यूआई इमेज को यूज़ करेंगे। वेजिटेबल लिस्ट में से इंडेक्स पाथ डॉट रो, कौन सा उसका एट्रीब्यूट वेज इमेज, इस तरीके से। अब हमने सेम वे के साथ लेबल की जो टेक्स्ट प्रॉपर्टी है उसको सेट करना है और इसमें जो एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे वो करेंगे वेज नेम। अब हमने सेल की जो लेयर के थ्रू जो बॉर्डर की विड्थ है वो सेट करनी है 1, और कलर भी हमने यहाँ पे चूज़ करना है बॉर्डर कलर, तो वो हम अभी के लिए यूज़ करेंगे यूआई कलर ब्लैक। आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं और इस सेल को हम यहाँ पे करेंगे रिटर्न। चलिए, तो ये भी जो फंक्शन है वो यहाँ पे हमने प्रॉपरली कोड कर दिया है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हमने अगला जो कोड करना है फंक्शन वो हमने करना है आ, जो हमारा सेल है CollectionView का उसकी width and height properly set करनी है। तो उसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे साइज़ फॉर आइटम। तो जो भी यहाँ पे फंक्शन आएगा उसको आपने यहाँ पे क्रिएट करना है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं CollectionView का एक और फंक्शन जो है वो यहाँ पे बन चुका है और इसको हमने सी जी साइज़ यहाँ पे रिटर्न करना है विड्थ एंड हाइट। विड्थ हम रखेंगे 155, हाइट रखेंगे 180। चलिए, तो ये भी जो फंक्शन है ये भी हमने यहाँ पे कोड कर दिया है। अब हम यहाँ पे सबसे ऊपर प्रोटोकॉल्स को क्रिएट करेंगे। तो प्रोटोकॉल को क्रिएट करना काफ़ी इजी है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा प्रोटोकॉल पास नेम, आप कोई भी देख सकते हैं, मैंने अपने अकॉर्डिंगली लिखा है पास वेज डेटा बैक, और इसमें एक हम आ, फंक्शन डिक्लेयर करेंगे, वो भी अपने अकॉर्डिंगली कोई भी नेम आप रख सकते हैं। दो पैरामीटर्स यहाँ पे यूज़ करेंगे, एक इमेज को पास करने के लिए, एक नेम को पास करने के लिए। अब हमने इस प्रोटोकॉल के रिलेटेड एक डेलीगेट जो है वो यहाँ पे क्रिएट करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा वेजिटेबल डेलीगेट। किस टाइप का होगा, जो आपने यहाँ पे प्रोटोकॉल यूज़ किया है उसी टाइप का होगा। और यहाँ पे इसको मैंने क्वेश्चन मार्क लगा दिया है ताकि इसको इनिशियलाइज करना ना पड़े। अब हमने जो CollectionView यहाँ पे क्रिएट किया था उसके जो प्रोटोकॉल्स यूज़ किए थे, अब हमने उस CollectionView का डेटा सोर्स एंड डेलीगेट यहाँ पे सेट करना है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा माई CollectionView डेलीगेट, इसको करूँगा सेल्फ के साथ। माई CollectionView इसका डेटा सोर्स, इसको भी मैं करूँगा सेल्फ के साथ सेट। अब हमने जो कोडिंग है वो करनी है कैंसिल बटन की, तो वो भी काफ़ी इजी है। जब भी यूज़र कैंसिल बटन पे क्लिक करेगा तो मैं यहाँ पे वेजिटेबल जो डेलीगेट है उसका जो फंक्शन है सिलेक्टेड वेज डेटा, इसको कॉल करूँगा। इमेज के अंदर नॉट अवेलेबल वाली जो इमेज थी यहाँ पे आप देख सकते हैं, नॉट अवेलेबल वाली जो इमेज थी उसका नेम आप देख सकते हैं, वो नेम अपने प्रीवियस ViewController को पास करना है और साथ में यहाँ पे नेम पे लिखेंगे नॉट अवेलेबल। और अब आपने यहाँ पे लिखना है डिसमिस और इसको ट्रू करना है और कंप्लीशन को नील करना है। अब एक और हमने यहाँ पे फंक्शन क्रिएट करना है, वो करना है आ, कि यूज़र जब किसी पर्टिकुलर सेल को सिलेक्ट करे CollectionView के अंदर तो उस पर्टिकुलर सेल का डेटा वापस पास होना चाहिए पहले ViewController की तरफ। तो यहाँ पे हम एक फंक्शन इम्प्लीमेंट करेंगे। सबसे पहले आपने लिखना है डिड सिलेक्ट आइटम और एंटर प्रेस करना है। पहला ही फंक्शन यहाँ पे जो है आ चुका है, बन चुका है। अब हमने इसके अंदर लिखना है वेजिटेबल नेम। सबसे पहले वेजिटेबल की इमेज जो हमने यहाँ पे ब्लैंक लिया था, ये दो वेरिएबल्स इनकी वैल्यूज सेट करनी है। डेटा कहाँ से आएगा, डेटा वेजिटेबल लिस्ट में से आएगा। कौन सा एट्रीब्यूट, वेज इमेज। इसी तरीके से vegetable name, vegetable list, index part dot row और यहाँ पे लिखेंगे वेज नेम। अब आपने फिर से डेलीगेट के थ्रू उसका जो फंक्शन है वो कॉल करना है, उसको डेटा पास करना है, जो डेटा अभी हमने सेट किया है यहाँ पे। चलिए इस तरीके से अब हमने इसको डिसमिस करना है।
और अब हमने नेविगेशन कंट्रोलर को यूज़ करके पॉप ViewController जो है इसका जो फंक्शन है वो यूज़ करना है और यहाँ पे इसको करना है ट्रू। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने जो कोडिंग है वो प्रॉपरली कर दी है अपने सेकंड ViewController की। अब हमने फर्स्ट ViewController की तरफ जाना है और एक दो कोड वहाँ पे इम्पॉर्टेंट है वो करने हैं। तो मैं अब यहाँ पे चलता हूँ ViewController की तरफ और यहाँ पे अब हमने कोड लिखना है जो वो है सबसे पहले यहाँ पे व्यू डिड लोड के अंदर जो हमारी माई इमेज व्यू है इसकी लेयर के थ्रू जो बॉर्डर प्रॉपर्टी है उसकी बॉर्डर की जो विड्थ है वो मैंने यहाँ पे करनी है वन, और इसी का जो बॉर्डर कलर है वो मैंने यहाँ पे यूज़ करना है यूआई कलर के थ्रू ब्लैक कलर। आप कोई भी कलर जो है वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब हमने सेगवे यूज़ किया था आ, एक ViewController से दूसरे ViewController की तरफ जंप करने के लिए, तो उसकी जो प्रिपेयर मेथड है वो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम करेंगे लेट वीसी। अगर तो हमारा वीसी जो सेगवे के सेगवे के ऊपर हमने क्लिक किया है तो उसकी कोडिंग हम करेंगे। डेस्टिनेशन अगर वो है PopOver ViewController, तब हम इस ब्लॉक को एग्जीक्यूट करवा पाएंगे वीसी डॉट उसका जो वेजिटेबल डेलीगेट है सेकंड ViewController के तरफ उसको सेल्फ के साथ सेट करेंगे। और अब हमने क्योंकि सेल्फ के साथ सेट किया तो हमें उसके प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना पड़ेगा, तो उसको हम नीचे यूज़ करेंगे इस तरीके से पास वेज डेटा बैक, और यहाँ पे उसका जो मेथड है वो हमने इम्प्लीमेंट करना है। तो आपको पता ही है जब भी प्रोटोकॉल्स को यूज़ करते हैं तो उनको कंफर्म करने के लिए उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे हम प्रोटोकॉल का जो स्टब है वो ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं आ चुका है। अब हमने जो डेटा हमें रिसीव हुआ है इस आ, स्टब के थ्रू उसको हमने एक्चुअल जो हमारी इमेज है यहाँ पे जो हमारा ये दो आईबी आउटलेट्स हैं इनकी वैल्यूज़ को इसी के थ्रू जो है वो हम सेट करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे वी इमेज, इसी तरीके से माई लेबल डॉट टेक्स्ट प्रॉपर्टी इसकी यहाँ पे लिखेंगे वी नेम। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कोड हमने यहाँ पे प्रॉपरली लिख दिया है, सारी कोडिंग हमारी जो है वो हो चुकी है। इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं यू आई इमेज व्यू, यहाँ पे नेम्ड पैरामीटर और यहाँ पे हम लिखेंगे वी इमेज। चलिए इसको सेव करते हैं। अब आपने करना क्या है, कोडिंग सारी हो चुकी है। वीडियो को पॉज करके यहाँ से यहाँ तक कोडिंग नोट डाउन कर सकते हैं और अब आप वीडियो को पॉज करके यहाँ से यहाँ तक जो कोडिंग है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब मैं आपको PopOver ViewController के अंदर लेके चलता हूँ और यहाँ पे आप वीडियो को पॉज करते जाइए और कोडिंग जो है वो नोट करते जाइए। यहाँ से यहाँ तक कोडिंग नोट कीजिए।
और अब आप यहाँ से यहाँ तक कोडिंग नोट डाउन कर सकते हैं और इसी वे के साथ आप नीचे भी जो कोडिंग है इसकी वो यहाँ से यहाँ तक नोट डाउन कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके, और यहाँ पे जो कोडिंग है वो भी नोट डाउन कर सकते हैं। वैसे तो हम एक Pendrive आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और उसकी जो कॉस्ट है वो हमने काफ़ी इजी रखी है, सिंपल रखी है, नाइन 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 रुपीज़। उसको आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। आपको हम फिज़िकल Pendrive, उसमें काफ़ी सारे वीडियोस, काफ़ी सारा कोड और वो pen drive free of cost आपके घर तक पहुंचाएंगे। तो अगर आपने वो ऑर्डर नहीं किया तो जल्दी से ऑर्डर बुक कर दें। कोडिंग हमारी हो चुकी है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको बिल्ड एंड रन करेंगे और देखेंगे किस तरीके से ये वर्क करती है सिमुलेटर के अंदर। तो मैंने जो ऐप है उसको बिल्ड एंड रन कर दिया है और आप देख सकते हैं बिल्ड प्रॉपरली सक्सीड हो चुका है। ऐप हमारी सिमुलेटर के अंदर जो है वो रन हो रही है। देख लेते हैं आउटपुट किस तरीके से आती है। ग्राफिकल यूज़र बिल्कुल अच्छे से डिस्प्ले हो चुका है। इस येलो बटन पे मैं क्लिक करता हूँ तो पॉप ओवर भी अच्छे से यहाँ पे आ चुका है। अब मैं कोई भी एक यहाँ पे वेजिटेबल सेलेक्ट करता हूँ, जैसे मैंने लेमन सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं वापस जो है वो लेमन और उसका डेटा वो प्रॉपरली डिस्प्ले हो चुका है। फिर से क्लिक करता हूँ, अब मैं कैंसिल बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ और आप देख सकते हैं image not available, not available, इस तरीके का डेटा डिस्प्ले हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें आपने सीखा किस तरीके से CollectionView को, वो भी custom CollectionView with images, उसको एज ए PopOver हमने डिस्प्ले करवाना है उसका डेटा, और जो भी डेटा सेलेक्ट किया होगा उसको हमने बैकवर्ड डायरेक्शन में आ, सेंड करना है with the help of delegate and protocols. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो फ्रेंड्स बन, इसी तरीके से बने रहिए चैनल के साथ, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।